पाटीदार नेता हार्दिक पटेल की लोकसभा चुनाव लड़ने की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। गुजरात उच्च न्यायालय ने 2015 के हिंसा मामले में उनकी दोष सिद्धि पर रोक लगाने की याचिका को खारिज कर दिया है। आपको बता दें कि गुजरात में 4 अप्रैल को नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख है और इस फैसले को उच्चतम न्यायालय में चुनौती देने के लिए हार्दिक के पास कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। गौरतलब है कि 12 मार्च को congress में शामिल होने वाले हार्दिक ने जामनगर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की इच्छा जताई थी और पहले की सुनवाई के दौरान गुजरात सरकार ने उनकी याचिका पर कड़ा विरोध प्रकट करते हुए कहा था कि हार्दिक का आपराधिक अतीत रहा है और उनके खिलाफ सत्रह प्राथमिकी दर्ज हैं, जिसमें देशद्रोह के दो मामले हैं। वहीं उच्च न्यायालय के फैसले के बाद हार्दिक के वकील ने कहा कि सबसे पहले वे आदेश को पढ़ेंगे और फिर उच्चतम न्यायालय जाने का फैसला करेंगे।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।